तो दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में BA Mass Communication Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि BA Mass Communication Course क्या होता है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कोर्स का ड्यूरेशन क्या है, Eligibility क्राइटेरिया और अंत में मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BA Mass Communication का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको कौन सी जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे BA Mass Communication Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is BA Mass Communication Course, यानी BA Mass Communication Course क्या है। तो BA Mass Communication Course एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद करते हैं। बीए का मतलब होता है बैचलर ऑफ Arts. दोस्तों, इस कोर्स को करने के बाद आप मास मीडिया के क्षेत्र में जा सकते हो। अगर आप सोशल मीडिया, ब्रॉडकास्ट मीडिया और प्रिंटिंग मीडिया में इंटरेस्ट रखते हो तो मास कम्युनिकेशन कोर्स आपको एक बेहद अच्छा बेनिफिट दे सकता है। अभी मैं आपसे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जय कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जय कोर्स 3 वर्ष का कोर्स होता है और सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आपको इस कोर्स को पूरा करवाया जाता है। अभी मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप BA Mass Communication का कोर्स कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, आप न्यूज़ एडिटर बन सकते हो, आप एडवर्टाइज़र बन सकते हो, आप कंटेंट राइटर बन सकते हो, आप न्यूज़ की जो खबरें होती हैं उनको आप कलेक्ट कर सकते हो, आप न्यूज़पेपर में प्रिंटिंग कर सकते हो। अभी मैं आपसे सब्जेक्ट्स के बारे में डिस्कस करने वाला हूं कि BA Mass Communication में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो दोस्तों, इस कोर्स में आपको political science, introduction to journalism, introduction to audio visual, digital marketing, retail marketing etcetera subjects आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। पर कुछ यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से जय सब्जेक्ट्स डिफरेंट हो सकते हैं और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं। अभी मैं आपसे Eligibility और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको 12th की क्लास पास करनी होगी। आप 12th की क्लास किसी भी स्ट्रीम में पास कर सकते हो। 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। जब आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो जाएगा आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा।
लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो जैसे सिर्फ कॉलेज के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो दोस्तों, अभी मैंने आपसे इस वीडियो में BA Mass Communication Course के बारे में अभी मैंने आपसे डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।